Hi friends, welcome to my channel cook with Upasna. आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बहुत ही ज़्यादा tasty creamy butterscotch ice cream, जिसे हम घर पर बहुत ही आसानी से बना के तैयार कर सकते हैं। और ये बाज़ार से बहुत ही अच्छा आइसक्रीम घर पर बनता है। और आप देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा क्रीमी और सॉफ्ट बना है। तो चलिए फिर बनाते हैं। अब हम कैरेमल क्रंच बनाएंगे। उसके लिए एक पैन गरम करेंगे, उसमें आधा कप चीनी डाल देंगे। मैं यहाँ पे चीनी ले रही हूँ, आप चाहें तो पिसी हुई चीनी भी ले सकते हैं। पिसी हुई चीनी बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाता है। अब देखिए जैसे ही चीनी गर्म होना शुरू होगा, चीनी मेल्ट होना शुरू हो जाएगा। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। ये प्रोसेस हमें मीडियम फ्लेम में ही करना है। अब इसी तरह हमें चलाते रहना है। चलाते चलाते चीनी बहुत ही अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा। अब देखिए चीनी पूरी अच्छी तरह से मेल्ट होना शुरू हो गया है। अब ये चीनी मेल्ट हो गया। अब इसमें हम आधा चम्मच अमूल बटर डाल देंगे। आप चाहें तो अनसॉल्टेड भी बटर डाल सकते हैं। अब बटर अच्छे से मेल्ट हो जाएगा, तब तक हमें चलाना है। अब देखिए बटर अच्छे से मेल्ट हो गया। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच बारीक कटा हुआ काजू। आप चाहें तो बादाम भी डाल सकते हैं। अब इसे मिक्स कर देंगे। अब एक स्टील की प्लेट लेंगे, उसमें थोड़ा सा घी डाल के प्लेट को ग्रीस कर लेंगे। अब ये प्लेट ग्रीस हो गया है। अब इसमें हमने जो मिक्सचर रेडी किया था कैरेमल का, वो इस प्लेट में डाल देंगे। अब इसे इस तरह से सेट कर लेंगे और इसे आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे कि अच्छे से कैरेमल क्रंच क्रंची हो जाए और सेट भी हो जाए और आसानी से ये निकल जाए। अब ये देखिए सेट हो गया, आधा घंटा हो गया। अब इस तरह से प्लेट को हम नीचे से प्रेस करेंगे और इस तरह से निकाल लेंगे। ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है। अब इस तरह से हम हाथ से तोड़ेंगे। अब तोड़ के इसे हमें क्रश करना है। अब ये देखिए टूट गया। अब इस कूटने वाले में हम डाल के इसे क्रश करेंगे। हमें पाउडर नहीं बनाना है, बाइट रखना है। आप चाहें तो बेलन से भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे को बेलन से ज़्यादा इजी इसमें लगता है करने में। अब देखिए अब इस तरह से हमें तोड़ना है इसको। अब इतना तोड़ेंगे कि बाइट रखना है कि आइसक्रीम के बीच बीच में जब ये आता है मुंह में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। सबसे पहले हम एक कप व्हिपिंग क्रीम लेंगे। यदि आपके पास व्हिपिंग क्रीम ना हो तो आप अमूल का फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं। अब हमें मिक्सर से इसे मिक्स कर लेना है। हमें तब तक मिक्स करना है जब तक इसके स्मॉल पिक्स ना आ जाए। और ध्यान रहे जब भी आप अमूल का क्रीम लें तो पूरा चिल्ड होना चाहिए।
अब देखिए व्हिपिंग क्रीम रेडी हो गया है, इसके स्मॉल पिक्स आ गए हैं। अब इसमें डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कंडेंस मिल्क। आप चाहें तो शक्कर भी डाल सकते हैं, शक्कर से भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें डालेंगे one pinch yellow food colour, ये पूरी तरह ऑप्शनल है, और एक चम्मच बटर स्कॉच एसेंस। आप जब भी बाज़ार में बटर स्कॉच आइसक्रीम खाते हैं तो देखते होंगे येलो इस कलर रहता है, बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। हमें तब तक मिक्स करना है जब तक ये पूरी एसेंस अच्छे से मिक्स ना हो जाए व्हिपिंग क्रीम में। अब ये व्हिपिंग क्रीम रेडी हो गई है। अब इसमें हम डालेंगे कैरमल क्रंच जो हमने बना के रेडी कर रखा था। अब इसे इस तरह से मिक्स कर देंगे। बटर स्कॉच आइसक्रीम की तो जान होती है कैरमल क्रंच। जब आप एक एक बाइट खाते जाइए और जब ये क्रंची क्रंची मुंह में आता है तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। अब देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब ये बटर स्कॉच आइसक्रीम का मिक्सचर एक एयर टाइट डब्बे में डालेंगे। आप ध्यान रहे कि जब भी आप आइसक्रीम जमाएं तो एयर टाइट डब्बा ही लें, इसे आइस क्रिस्टल नहीं जमता है। अब ये मिक्सचर को अच्छे से सेट कर देंगे। अब देखिए पूरे अच्छे से सेट हो गया है। अब इसमें हम बटर पेपर लगाएंगे। बटर पेपर लगाने से इसमें आइस क्रिस्टल बिल्कुल भी नहीं जमता है। अब इस तरह से हमें लगाना है। अब देखिए बटर पेपर हमने लगा दिया है। अब इसका हम कैप बंद करके ओवरनाइट के लिए इसे डीप फ्रीज कर देंगे। अब देखिए ओवरनाइट फ्रिज में रख दिए थे, अब इसे निकाल लिए हैं फ्रिज से। अब सबसे पहले बटर पेपर हटाएंगे। बटर पेपर बिल्कुल भी चिपकता नहीं है आइसक्रीम में। अब इसे हमने निकाल दिया है बटर पेपर को। अब देखिए बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल नहीं दिख रहा है इसमें। मैं आपको दिखाती हूँ ये आइसक्रीम कितनी सॉफ्ट स्मूथ क्रीमीनेस बनी है। अब आप देख सकते हैं आइस क्रिस्टल बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल बाज़ार से भी अच्छी बनी है। है ना ये आइसक्रीम बनाना बहुत इजी। ये आइसक्रीम बच्चों बड़ों सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो आप इस तरह से एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें। दोस्तों अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।